हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज है दोस्तों दो मई, आज आपको इस वीडियो में बताएंगे कुछ शेयरों की अपडेट। तो दोस्तों पहला शेयर है रेलटेल कॉर्पोरेशन। आज इस शेयर में दोस्तों वन पॉइंट साठ परसेंट की तेजी देखने मिली और दोस्तों आज इस कंपनी का रिजल्ट आया तो आपको इस कंपनी का रिजल्ट बताएंगे। और लास्ट वन मंथ में शेयर ने तीन परसेंट का रिटर्न दिया है और लास्ट सिक्स मंथ में दोस्तों पिचहत्तर परसेंट का काफी अच्छा रिटर्न दिया है। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं इस कंपनी का रिजल्ट। तो दोस्तों इस कंपनी की सेल्स आठ सौ तैंतीस करोड़ की आई है, जो लास्ट क्वार्टर में छह सौ अड़सठ करोड़ की थी और लास्ट ईयर छह सौ सतानवे करोड़ की थी। तो फ्रेंड इसकी सेल्स में आपको इंक्रीज देखने को मिला है क्वार्टर टू क्वार्टर और ईयर टू ईयर भी। और दोस्तों इस कंपनी का ऑपरेटिंग मार्जिन में गिरावट हुई है, चौदह परसेंट का देखने को मिला है, जो लास्ट क्वार्टर में उन्नीस परसेंट का था और लास्ट ईयर दोस्तों चौदह परसेंट का ही था। तो फ्रेंड क्वार्टर टू क्वार्टर इसमें गिरावट देखने को मिली है। और फ्रेंड इस कंपनी का नेट प्रॉफिट अठहत्तर करोड़ का आया है, जो लास्ट क्वार्टर में बासठ करोड़ का था। तो फ्रेंड इसकी सेल्स इंक्रीज होने की वजह से इसका नेट प्रॉफिट आपको ज़्यादा देखने को मिल रहा है, जो कि एक प्लस पॉइंट है इस शेयर के लिए, आपको इससे में तेजी देखने को मिल सकती है। और लास्ट ईयर ये पचहत्तर करोड़ का नेट प्रॉफिट था इस कंपनी का। तो फ्रेंड साल दर साल देखिए तो इसमें इसके मुनाफे में तीन परसेंट की बढ़ोतरी देखने को मिल रही है दोस्तों। नेक्स्ट अपडेट है दोस्तों Ajanta Pharma शेयर के बारे में, जिससे में आज जीरो पॉइंट फोर थ्री परसेंट की तेजी देखने को मिली। तो दोस्तों इस कंपनी ने दोस्तों इस कंपनी ने दो सौ पचासी करोड़ के शेयर के बायबैक की मंजूरी दे दी है। तो फ्रेंड बायबैक का प्राइस इस कंपनी ने दो हज़ार सात सौ सत्तर रुपये का तय किया है। जबकि फ्रेंड आज इस शेयर ने क्लोजिंग दो हज़ार दो सौ तैंतीस रुपये पे की है। तो फ्रेंड यहाँ से भी आपको चौबीस परसेंट की तेजी देखने को मिल सकती है इस शेयर में। तो फ्रेंड बायबैक में कैसे अप्लाई करना है वो फ्रेंड आपको वीडियो प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, स्टॉक मार्केट फॉर बिगनर की प्लेलिस्ट में, जो फ्रेंड आप जरूर देखिएगा। और फ्रेंड ये टेंडर ऑफर के जरिए होगा। और फ्रेंड बायबैक की टाइमलाइन अभी इस कंपनी ने घोषणा नहीं की है, जो फ्रेंड आपको जल्दी घोषणा करते हुए नजर आएगी। नेक्स्ट अपडेट है दोस्तों आई एक्स ए के बारे में, जिससे मैं आज जीरो पॉइंट वन नाइन परसेंट की दोस्तों गिरावट देखने को मिली। तो फ्रेंड बाजार बंद होने के बाद इस कंपनी ने दिया एक बड़ा अपडेट। तो फ्रेंड इस कंपनी ने बिजनेस अपडेट दी है, साल दर साल इसके कुल वॉल्यूम में चौदह परसेंट की बढ़ोतरी देखने को मिली है। वहीं दोस्तों कंपनी की day ahead market clearing price साल दर साल छह परसेंट दोस्तों गिरकर फाइव पॉइंट वन प्रति यूनिट पर पहुंच गया है। इसके साथ ही real time electricity market volume साल दर साल बाईस पॉइंट वन फीसदी की बढ़ोतरी के साथ दो हज़ार छह सौ उनतीस ए एम यू पर वो पहुंच गई है दोस्तों। तो फ्रेंड आपको इस खबर का इस पे असर देखने को मिल सकता है। तो फ्रेंड कल इस पे फोकस रखें। नेक्स्ट अपडेट दोस्तों Vodafone आइडिया से के बारे में, जिससे मैं आज दोस्तों फ्लैट रिटर्न देखने को मिला। तो फिर बोफा ने अपग्रेड किया रेटिंग इस शेयर की, तो फिर आपको इस में तेजी देखने को मिल सकती है। ब्रोकरेज ने इसे अंडर परफॉर्म से बढ़ाकर न्यूट्रल कर दिया है। ब्रोकरेज फर्म ने टैरिफ बढ़ोतरी की संभावना के बीच इसे अपग्रेड किया है। Vodafone आइडिया के शेयर में और फिर टारगेट प्राइस नाइन पॉइंट फोर रुपये प्रति शेयर से बढ़ा के चौदह पॉइंट फाइव रुपये प्रति शेयर कर दिया है। तो फ्रेंड आप इस शेयर पे फोकस रखें, इस में फ्रेंड आपको आपको इस खबर का इस शेयर पे असर देखने को मिल सकता है दोस्तों। नेक्स्ट अपडेट दोस्तों Adaniport share के बारे में, जिससे मैं आज वन पॉइंट टू फाइव परसेंट की तेजी देखने को मिली। दोस्तों इस कंपनी का रिजल्ट आया है, इस कंपनी की सेल्स छह हज़ार आठ सौ छियानवे करोड़ की आई है, जो लास्ट क्वार्टर में छह हज़ार नौ सौ बीस करोड़ की थी और लास्ट ईयर में ये पाँच हज़ार सात सौ सतानवे करोड़ की थी। तो फ्रेंड सेल्स में क्वार्टर टू क्वार्टर गिरावट हुई है और ईयर टू ईयर तेजी देखने को मिल रही है। वहीं दोस्तों इस कंपनी का ऑपरेटिंग मार्जिन अट्ठावन परसेंट का है, जो लास्ट क्वार्टर में इकसठ परसेंट का था और लास्ट ईयर छप्पन परसेंट का था। तो फ्रेंड क्वार्टर टू क्वार्टर डाउनफॉल है और ईयर टू ईयर तेजी देखने को मिल रही है। वहीं कंपनी की नेट प्रॉफिट की बात की है तो फ्रेंड दो हज़ार पंद्रह करोड़ का आया है, जो लास्ट क्वार्टर में दो हज़ार दो सौ आठ करोड़ का था और लास्ट ईयर फ्रेंड एक हज़ार एक सौ तेरह करोड़ का था। तो ईयर टू ईयर इसमें तेजी है, लेकिन क्वार्टर टू क्वार्टर गिरावट देखने को मिल रही है। तो फ्रेंड आपको इस में गिरावट देखने को मिल सकती है, इसी पे फोकस रखें, क्योंकि दोस्तों क्वार्टर टू क्वार्टर रिजल्ट को मार्केट ज़्यादा रिवॉर्ड करता है दोस्तों, जबकि सालाना आधार पर देखेंगे तो छिहत्तर परसेंट की ग्रोथ देखने को मिल रही है इसके मुनाफे में। तो लॉन्ग टर्म के लिए काफी अच्छा शेयर और लॉन्ग टर्म में से दोस्तों गिरावट में इसी में बाय भी कर सकते हैं। नेक्स्ट update दोस्तों Bajaj auto शेयर के बारे में, जिससे में आज दो परसेंट की दोस्तों तेजी देखने को मिली। तो फ्रेंड इसकी सेल्स के आंकड़े आए हैं, जिस वजह से में तेजी देखने को मिली। तो फ्रेंड सालाना आधार पर सत्रह परसेंट की बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। वहीं दोस्तों दोपहिया वाहनों में इस कंपनी की सालाना आधार पर उन्नीस परसेंट की बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। तो दोस्तों आप इस शेयर पे फोकस रखें, इस में आपको और भी तेजी देखने को मिलेगी। तो दोस्तों Stock market की लेटेस्ट update आपको इस चैनल पे मिलती रहेगी, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा।